नमस्कार जी, जून 2024 में वाहन खरीदने का सर्वश्रेष्ठ समय और शुभ मुहूर्त आज इस वीडियो में जानेंगे। एक ऐसा विशेष दिन भी बन रहा है जून महीने में, जिस दिन कोई भी आपको मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं है। आप उस दिन बड़े प्रेम पूर्वक गाड़ी अपने घर ला सकते हैं। सबसे पहले आप सभी को बतलाते हुए चलूँ, वाहन एक ऐसी चीज़ है जो परम सुख प्रदान करने के साथ अगर सही समय पर न खरीदी जाए तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कोई ना कोई मन में ऐसी भावना लगी रहती है कि जन और धन की हानि ना हो। ऐसे में कभी भी मंगलवार के दिन आप सभी गाड़ी ना खरीदें, शुभ नहीं माना जाता। शनिवार का ध्यान रखें, इस दिन भी गाड़ी नहीं खरीदनी है। साथ के साथ पंचक पाँच दिन हर एक महीने ऐसे आते हैं जो अशुभता के स्वरूप में जाने जाते हैं। इसका वीडियो मैं हर महीने प्रकाशित करती हूँ, जो कि आप सभी को कमेंट्स में भी पिन किया हुआ प्राप्त हो जाएगा, जिस दौरान आपको गाड़ी नहीं खरीदनी होती है, इस बात का भी ध्यान रखें। और पूरे दिन भर में राहु काल का भी ऐसा समय होता है जिस समय आपको वाहन की चाबी अर्थात ठीक आप गाड़ी रिसीव ना करें, इस बात का भी आप सभी ध्यान रखें। आरंभ करते हैं 2024 जून महीने में गाड़ी लेने का शुभ समय। आप जो है पूर्ण रूप से पंचांग में भी देख पा रहे होंगे, इससे ज़्यादा आप सभी अपने क्षेत्र के अनुसार राय ले सकते हैं। आसपास कोई पंडित जी हो तो उनसे पूछ लीजिएगा। कमेंट्स में मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, शॉर्ट वीडियो में भी दिया हुआ है। अगर आप पर्सनल राय लेना चाहते हैं तो एक सौ एक रुपये मात्र देकर आप सभी जो है अपने लिए अपनी राशि के अनुसार शुभ मुहूर्त निकलवा सकते हैं पूर्ण विश्वसनीयता के साथ। आरंभ करते हैं जून 2024 में विशेष तौर पर सबसे पहला और सबसे शुभ मुहूर्त 2 जून के दिन निकल कर आ रहा है। इस दिन एकादशी और द्वादशी तिथि रहेगी। 2 जून रविवार का शुभ दिन है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस दिन नक्षत्र रेवती नक्षत्र रहेगा और इस दिन अपने आप में बहुत शुभ संयोग हो रहा है। इस दिन जो है सूर्य उदय से लेकर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक आप वाहन खरीद सकते हैं। बहुत शुभ दिन यह देखा जा रहा है। ठीक है जी, तो यह तो बात हो गई प्रथम जो है दिन की। इसके बाद 7 जून 2024 ज्येष्ठ माह का शुक्रवार का दिन है, बहुत शुभ दिन रहेगा। मृगशिरा इस दिन नक्षत्र रह रहे हैं और अपने आप में बहुत श्रेष्ठ दिन के स्वरूप में इसे जाना जा रहा है। इसके बाद 7 जून के बाद दूसरा जो शुभ मुहूर्त हो रहा है वह 9 जून 2024 को हो रहा है। यह दिन भी बहुत शुभ हो रहा है। ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष का रविवार का दिन रहेगा, बहुत अच्छा दिन यह हो रहा है। इस दिन अभिजीत मुहूर्त का शुभ समय ग्यारह बजकर फिफ्टी एट मिनट से बारह बजकर फिफ्टी थ्री मिनट के आसपास होगा। कहने का अर्थ है आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। इस शुभ समय में भी आप सभी जो है गाड़ी खरीदते हैं तो कोई चीज़ आपको देखने की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। ठीक है जी, यह बात हो गई। इसके बाद एक अबुजी अभिजीत मुहूर्त के साथ साथ ऐसा शुभ दिन भी होता है ना, महीने भर में कोई कोई बार ऐसा होता है जिस दिन आपको पूरा दिन कुछ भी देखने की आवश्यकता नहीं है।
बहुत सर्वश्रेष्ठ दिन इसे जाना जाता है। यह है श्री गंगा दशमी का दिन। इसे अबूझ मुहूर्त के रूप में जाना जाता है। इस दिन कहा जाता है किसी घर की मुहूर्त या किसी भी विशेष कार्य इत्यादि के लिए कहने का अर्थ है बहुत श्रेष्ठ दिन माना जाता है। तो 16 जून 2024 श्री गंगा दशमी के दिन भी आप गाड़ी खरीद लेते हैं तो यह शुभ ही शुभ माना जाएगा। इस दिन हस्त नक्षत्र हो रहा है जो कि अपने आप में अद्भुत है। 16 जून के बाद 17 जून 2024 श्री हरि विष्णु का सुंदर दिन, निर्जला एकादशी का व्रत और अपने आप में सोमवार का दिन हो रहा है तो कहना ही क्या। तो आप 17 जून 2024 को भी अपने लिए वाहन ला सकते हैं। स्वाति नक्षत्र इस दिन रहेगा जो कि अपने आप में अद्भुत है। देखिए जी, कोई भी चीज़ हो बहुत अधिक अधिक जो है उसमें गहरे आप डीप जाएंगे तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई बाधा कार्य में पड़ती ही है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आप अधिकतर लोग जो है ज़्यादा डीप जाते हैं या उसे गहरा संशोधन करते हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई अड़चन आती ही है। छोटा सा कार्य करना चाहिए, दिन देख लेना चाहिए, शुभ चीज़ देख लेनी चाहिए, बस यह पर्याप्त होता है। तो श्री हरि विष्णु का दिन है, निर्जला एकादशी से बेहतर दिन कोई हो ही नहीं सकता। तो 17 जून को आप सभी गाड़ी खरीद लीजिएगा। 26 जून 2024 कोकिला पंचमी का पावन पवित्र दिन है, आषाढ़ माह लग जाएगा, बुधवार गणेश जी महाराज का दिन है, तो इस दिन आप गाड़ी खरीद सकते हैं। इस दिन धनिष्ठा नक्षत्र रहेगा पूरे दिन भर में, तो अत्यधिक शुभ ही शुभ इसे जाना जाएगा। 26 जून के बाद शुभ दिन हो रहा है 27 जून का। इस दिन आषाढ़ कृष्ण पक्ष रहेगा और गुरुवार का शुभ दिन हो रहा है। सद्भिक्षा नक्षत्र हो रहा है जो कि अपने आप में अद्भुत है। साथ के साथ आप सभी जो है जून तीस तारीख को भी गाड़ी खरीद सकते हैं। इस दिन भी रविवार का दिन है, आषाढ़ कृष्ण पक्ष रहेगा, अश्विनी नक्षत्र रहेगा और अपने आप में बहुत शुभ दिन इसे हो रहा है। सर्वार्थ सिद्ध योग भी इस दिन पड़ने जा रहा है, तो आप इस दिन जो है गाड़ी अपने लिए खरीद सकते हैं। बहुत ही श्रेष्ठ दिन के रूप में इसे जाना जाएगा। तो इस तरह से यह जून महीने के शुभ महीने मुहूर्त आपको बतला दिए हैं। कोई भी प्रश्न हो आप कमेंट्स के ज़रिए या अपने नंबर मुझे कह सकते हैं कि दीदी आप सेंड करिए, तो मैं आप सभी को आपकी राशि के अनुसार भी बतला सकती हूँ। तो स्क्रीन पर आप सभी पूर्ण रूप से पंचांग देख पा रहे हैं, जिस पर से मैं पढ़कर आपको बता रही हूँ। सभी पंडित विद्वान जन इसी में से देखकर बताते हैं। हर हर महादेव, जय श्री राधे।